फ्रेंड्स, आप सबका मेरे चैनल में स्वागत है। हैप्पी होली। देखिए, ये मैंने एक केजी खोया लिया है, उसको बहुत अच्छे से भून लिया है। इसको भूनने में मुझे आधे घंटे का समय लग गया था और इस खोए को ठंडा होने में भी आधे घंटे का समय लग जाएगा। देखिए, ऐसे करके मैं फैला देती हूँ जिससे खोया मेरा जल्दी से ठंडा हो जाएगा। और इसका कलर देख लीजिए, इस तरीके से बिल्कुल आपको हल्का लाल लाल करके खोए को भूंजना है। जितना अच्छा आप खोया भूंजेंगी उतनी ही अच्छी आपकी gujiya बनके तैयार होंगी। देखिए, ये मैं चेक कर लेती हूँ, अभी खोया मेरा ठंडा नहीं हुआ है, थोड़ा सा गुनगुना है, इसीलिए खोया को एक तरफ ठंडे होने के लिए रख देते हैं और आगे का प्रोसेस कर लेते हैं। गैस ऑन करके मैंने फ्राई पैन रख दिया था, इसमें आधे छोटे चम्मच से भी कम देसी घी डाल दिया है और पंद्रह बीस बादाम डाल दिए थे। इनको हल्के से रोस्ट कर लेंगे, बादाम को अच्छे से भुनने देंगे। और आधा गोला लिया है, इसको मैंने बारीक घिस लिया है, इसको भी इसी में डाल देंगे और हल्का हल्का इसको भून लेंगे। और कम से कम पंद्रह बीस इलायची के दाने लिए हैं, इनको निकाल लिए हैं, इसको भी इसी नारियल में डाल देंगे और इसको भी इसी में रोस्ट कर देंगे। और ये भी मैंने देखो और मेवा ली है, इसको भी इसी में डाल देंगे, इसको भी अच्छे से इसमें भून लेंगे। देखिए, इस तरीके से मैंने मिक्सी जार में ट्रांसफ़र कर लिया रोस्ट होने के बाद और इनका बर बरबरा से उनको पीस के तैयार कर लिया। इधर मैंने एक भगोना लिया है, इसमें अपने खोए को डाल देंगे। देखिए इस तरीके से। और खोए को डालने के बाद देखिए मिक्सी जार में मैंने चेक करके दिखा देती हूँ, बिल्कुल बारीक पिस गया है। और खोए को मैंने अपने भगोने में ट्रांसफ़र करके अब इसको हाथों से बिल्कुल बारीक बारीक कर लेंगे। देखिए इस तरीके से खोए को मैंने बिल्कुल बारीक कर लिया है। अब जो मिक्सी जार में मैंने मेवा पीस के रखी थी वो भी इसी में डाल देंगे, इसी खोए में। देखिए इसी खोए में डाल देंगे और इसको भी अच्छे से मिक्स कर लेंगे। अब ये मैंने खसखस लिए कम से कम दो बड़े चम्मच, इसको भी इसी में डाल देंगे, इसको भी इसी में डाल देंगे खसखस को, और इसको भी मिला लेंगे अच्छे से। और ये मैंने चिरौंजी ली है दो तीन बड़ी चम्मच, इसको भी इसी खोए में डाल देंगे और अच्छे से मिक्स कर देंगे। इस तरीके से देखिए gujiya का जो भरावन था वो तैयार हो गया है। अभी मीठा बाकी रह गया है तो ये हमने पिसी हुई चीनी लिए, यानी कि बूरा तीन सौ ग्राम, इसको भी इसी में मिक्स कर देंगे। इस तरीके से gujiya की जो फिलिंग थी वो बनके तैयार हो चुकी है। देखिए कितनी अच्छी सी फिलिंग बनके तैयार हुई है। अब इसको एक साइड रख देते हैं। इधर मैंने आधा के जी मैदा ली थी, उसको छान के बर्तन में ट्रांसफ़र कर लिया, यानी कि छोटे तसले में। और एक बड़ी कटोरी मैंने इसमें ऑयल डाल दिया है और खूब अच्छे से हाथों से मिक्स कर लेंगे। देखिए लड्डू अच्छे से बनना है। अब थोड़े से नॉर्मल रूम टेम्परेचर के पानी से इसका एक डो लगा लेंगे और डो को बिल्कुल सॉफ्ट सा लगाएंगे, हमें हार्ड डो बिल्कुल नहीं लगाना है, बिल्कुल डो को जो है सॉफ्ट सा लगा के तैयार कर लेंगे। देखिए इस तरीके से डो बन के तैयार हो गया है। अब इसके लिए एक सलेरी बना लेते हैं। एक चम्मच मैदे में दो तीन चम्मच पानी डाल देंगे, गाढ़ा गाढ़ा घोल करके एक घोल बना के तैयार कर लेंगे। इससे हमें जो gujiya भरने के बाद चिपकाने में बहुत मदद मिलेगी। देखिए इस तरीके से गाढ़ा गाढ़ा घोल बना के मैंने मैदे का तैयार कर लेंगे।
देखिए, लम्स ना रहे, गुठलियाँ ना रहे, इसलिए चम्मच से बहुत अच्छे से फेंट लेनी है। इधर पाटे पे हम लोइयाँ कट कर लेंगे। देखिए, ऐसे छोटी छोटी लोइयाँ कट कर लेंगे पाटे पे। ऐसे लोइयाँ बना के मैंने तैयार कर ली हैं। अब उनको पूड़ी की तरह बेल लेंगे। देखिए, इस तरीके से हल्के हाथों से हमें पतली पतली बिल्कुल बेल के तैयार कर लेना है पूड़ी के आकार की। इस तरीके से मैंने रोटी भी, देखिए, ऐसे मैंने चार पूड़ी बना के तैयार कर ली हैं। अब मैंने ये वाला gujiya मेकर लिया है, इसमें अपनी रोटी को रख देंगे, मैदे की रोटी को, और उसके ऊपर से खोए वाली फिलिंग रख देंगे एक चम्मच भर के। और जो हमने गाढ़ा गाढ़ा मैदे का घोल बनाया है उसको अच्छे से लगा देंगे किनारियों से। देखिए, अब इसको चिपका देंगे, gujiya मेकर को अच्छे से दबा देंगे। देखिए, इस तरीके से ये gujiya बनके हमारी तैयार हो गई है। और बची हुई मैदा को, एक्स्ट्रा मैदा को हम काट के अलग कर देंगे। देखिए, इस तरीके से कितनी सी अच्छी gujiya बनके तैयार हुई है। एक gujiya मैं आपको और भर के दिखा देती हूँ। बिली हुई रोटी को उठा के मैंने gujiya मशीन में रख दिया है, उसमें फिलिंग रख देंगे। देखिए, फिलिंग रख देंगे और जो मैदे का घोल बना के रखा है उसको लगा देंगे। अब अच्छे से मशीन को अपने प्रेस कर देंगे। मशीन को अच्छे से प्रेस कर देंगे। देखिए, इस तरीके से ये भी gujiya भर के मेरी तैयार हो चुकी हैं। ऐसे ही मैं सारी gujiya बना के तैयार कर लूँगी। देखिए, सारी gujiya बन के तैयार हो गई हैं। इधर मैंने प्लेट में निकाल ली है। gujiya पास से दिखा देती हूँ कितनी अच्छी से भर के तैयार हुई हैं। गैस ऑन के कढ़ाई रख दी है, उसमें ऑयल लगा दिया है। ऑयल अच्छे से जब हो गया था तब हमने अपनी एक बैच की gujiya को डाल देंगे। इस तरीके से एक बैच की gujiya मैंने डाल दी है और उनको स्लो गैस में ही इनको अच्छे से सिकने देंगे। देखिए, इस तरीके से मैंने gujiya डाल दी है एक बैच की। देखिए, अब इनको 10 मिनट का समय लग जाएगा क्योंकि हमें इनको स्लो गैस में सेकना है और धीमे धीमे बिल्कुल सेकना है इनको और उलटते पलटते जाएँगे और इसको अच्छे से सिकने देंगे। देखिए, इस तरीके से gujiya को अच्छे से सिकने देंगे। देखिए, gujiya हमारी कितने अच्छे से सिक के तैयार हो गई हैं। देखिए, अब इसको एक सर्विंग प्लेट में निकाल लेते हैं सारी गुजियाओं को। तेल को खूब अच्छे से निचोड़ देंगे। देखिए, इस तरीके से gujiya को निकाल लेते हैं। देखिए, इसे निकाल देंगे। अब अपने दूसरे बैच की gujiya को डाल देंगे। दूसरे बैच की भी gujiya डाल दी है।
इसको भी अच्छे से सेक लेंगे। देखिए इस तरीके से को इसको भी उलट पलट करके अच्छे से सेक लेंगे। ये भी gujiya हमारी सिक के तैयार हो गई है। इसको भी सर्विंग प्लेट में निकाल लेते हैं। देखिए कितनी अच्छी सी gujiya सिकी है। अब तीसरे बैच की भी gujiya को डाल देते हैं। इसको भी उलट पलट करके सेक लेंगे। बस आप थोड़ा सा जब gujiya डालेंगे तो हमें गैस की टेम्परेचर को स्लो रखना है, जिससे gujiya हमारी अच्छे से सिके, वो khasta gujiya बन के तैयार हो। इस तरीके से तीन बैच की gujiya सिक के तैयार हो चुकी हैं। इसको भी देखिए उलट पलट करके सिक गई हैं। अब इसको भी निकाल लेते हैं। देखिए इस तरीके से इस बैच, तीसरे बैच की भी gujiya बनके तैयार हो गई हैं। इसको भी सर्विंग प्लेट में निकाल देते हैं। देखिए अब चौथे बैच की मैं gujiya डाल दूंगी। इसको भी ऐसे ही सेक लेंगे। आप लोग इस सिंपल तरीके से mawa gujiya ज़रूर बनाना। ये mawa gujiya बहुत टेस्टी बनी थी और बहुत जल्दी भी बन गई थी और बिल्कुल सिंपल तरीके से बनाया है। ये gujiya भी बनके तैयार हो चुकी हैं। देखिए इनको भी सेक के निकाल लेते हैं। अब बची हुई गुजियों को भी डाल देंगे, इनको भी सेक लेंगे अच्छे से। और होली हो और gujiya ना बने ऐसा तो हो ही नहीं सकता, इसलिए घर घर gujiya तो बनती ही हैं। फिर क्या आप भी बनाइए इनको देख के, झट से kitchen में दौड़ जाइए और फटाफट gujiya बना डालिए। देखिए इस तरीके से ये gujiya भी सिक के तैयार हो गई हैं। इसको भी सर्विंग प्लेट में निकाल लेंगे। देखिए इस तरीके से देखिए कितनी अच्छी सी gujiya सिक के तैयार हो गई हैं। मैं आपको पास से दिखा देती हूँ। देखिए इस तरीके से अगर आपको HoliSpecial gujiya पसंद आई हो तो प्लीज़ प्लीज़ आप सब मेरे चैनल को लाइक कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए, बेल आइकन के बटन को ज़रूर प्रेस करना और सिंपल तरीके से बनाई है आप भी बनाना और कमेंट्स करना। जाते जाते लाइक और subscribe. Thanks for watching, bye, take care.